Hello learners, maths tube learning में आपका स्वागत है। आज हम निकालेंगे factors of one two three four five five इस नंबर के फैक्टर्स। तो हम one two three four five five को यहाँ लिख लेंगे और अब स्टार्टिंग फ्रॉम टू हम देखेंगे कि कौन सा प्राइम नंबर इस नंबर को डिवाइड करता है। तो हमारे जो list of prime numbers initially हैं वो है टू थ्री फाइव सेवन इलेवन ऐसे करके। अब करते हैं टू से स्टार्ट। टू हमारे इस नंबर को डिवाइड नहीं करेगा क्योंकि वंस प्लेस पे है यहाँ पे odd number which is five, तो टू हमारे फैक्टर्स में नहीं आएगा। नेक्स्ट आते हैं थ्री में। थ्री का जो डिविजिबिलिटी रूल है वो ये है कि sum of all the digits should be divisible by three. तो यहाँ पे जो हमारे sum of all the digits हैं वो है one plus two plus three plus four plus five plus five, five plus five ten, ten plus four fourteen, three seventeen plus two nineteen plus one twenty. तो sum of all the digits हमारे नंबर में जो है वो है twenty. Twenty is not divisible by three, इसीलिए ये पूरा नंबर थ्री से डिवाइड नहीं होगा। नेक्स्ट आते हैं फाइव में। फाइव इस नंबर को डिवाइड करेगा क्योंकि इसके जो वंस प्लेस में है फाइव, तो ये फाइव का डिविजिबिलिटी रूल मानता है और तो फाइव इस नंबर को डिवाइड करेगा। हम क्या करेंगे, हम one two three four five five इसको हम फाइव से डिवाइड करते हैं और देखते हैं कि क्या आता है। फर्स्ट लेंगे ट्वेल्व, फाइव टू ज़ा टेन, तो यहाँ पे टेन लिखेंगे, सब्ट्रैक्ट करके आएगा रिमाइंडर टू, ये नीचे थ्री आ गया, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, रिमाइंडर आया थ्री फोर, फाइव सिक्स ज़ा थर्टी, नीचे रिमाइंडर आ गया फोर, ये फाइव नीचे आ गया, बन गया हमारा फोर्टी फाइव, फाइव नाइन ज़ा फोर्टी फाइव, यहाँ पे रिमाइंडर ज़ीरो है और ये लास्ट वाला फाइव नीचे उतर गया और हमारा फाइव वन ज़ा फाइव, तो लास्ट में हमारा आया रिमाइंडर ज़ीरो। तो जो हमें अपना क्वोशेंट मिला है वो है टू फोर सिक्स नाइन वन। तो हम अपने मेन वर्किंग में आ जाते हैं। ये हमारा रफ का था। अब मेन वर्किंग में जब आएंगे तो हम यहाँ लिखेंगे फाइव और जो हमारा क्वोशेंट आया है टू फोर सिक्स नाइन वन उसे हम ऐसे नीचे लिखेंगे। अब हमें ये देखना है कि कौन से prime numbers two four six nine one को डिवाइड करते हैं। टू फोर सिक्स नाइन वन खुद एक प्राइम नंबर है, इसीलिए इसके सिर्फ दो फैक्टर्स हैं, या तो ये खुद या फिर वन।
तो हम इसे ऐसे लिखेंगे 2 4 6 9 1। इन दोनों को हम डिवाइड करेंगे तो हमें मिलेगा 1। Therefore, factors of 1 2 3 4 5 5 are 1 5 2 4 6 9 1। इसके तीन फैक्टर्स हैं 1, 5 और 2 4 6 9 1। अगर आपको हमारा आज का ये वीडियो थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगा हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा और हमारे चैनल Maths Tube Learning को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you for watching. Bye.